हेलो दोस्तों, मैं उपेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल UK tutorial में। आज हम लोग जानेंगे दोस्तों झारखंड के मेले के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है कि हिजला मेला का आयोजन किस नदी के किनारे किया जाता है? तो हिजला मेला का आयोजन होता है दोस्तों मयूराक्षी नदी के किनारे। यह मेला को अगर देखें दोस्तों तो यह मेला दुमका जिला में बसंत ऋतु के शुभ अवसर पर आयोजित होती है। ये मेले में देखें तो 1890 ईस्वी से 1890 में यहाँ के एक उपायुक्त थे कास्टेयर्स। तो कास्टेयर्स के समय से ही ये मेला जो है आयोजित होते आ रहा है। इस मेले से अगर देखें तो जो संथाल लोग हैं इनका एक विशेष ऐतिहासिक महत्व रहा है। और ऐसे भी देख सकते हैं कि यह मेला जो है दुमका जिला में आयोजित होती है, यानी संथाल परगना के इलाका में। यहाँ पर ये जो हिजला है दोस्तों, तो यहाँ पर हिजला, यहाँ पर हिजलोपाइट नामक खनिज पाए जाने के कारण इसका एक संक्षिप्त रूपांतरित नाम हुआ हिजला, इसलिए इस मेले का नाम भी हिजला रखा गया है। आगे देखते हैं दोस्तों कि झारखंड राज्य में आयोजित किए जाने वाले निम्नलिखित मेलों में उनके आयोजन स्थल के साथ सम्मिलित करें। एक साइड हो गया मेला, एक साइड उसका आयोजन स्थल। तो यहाँ पर देखें तो रथ मेला, तो रथ मेला का आयोजन कहाँ होता है दोस्तों? तो रथ मेला का आयोजन आप लोग जानते होंगे कि जगन्नाथपुर में, रांची के जगन्नाथपुर में मेला का आयोजित होता है, जहाँ पर उड़ीसा के तर्ज पर यह मेला निर्मित है, मतलब बनाया गया है, और वहीं के अनुसार यहाँ पर भी रथ का मेला आयोजित होता है और यहाँ पर रथ खींचा जाता है। तो आप लोग इससे परिचित भी होंगे। यह मेला देखें दोस्तों, अगर रथ मेला की बात करें तो ये आषाढ़ महीने के शुक्ल पक्ष के द्वितीय एकादशी को आयोजित होती है। इसके बाद होता है दोस्तों सूर्यकुंड मेला, अरे सॉरी हजीमा पत्थर मेला। तो हथीमा पत्थर मेला जो है ये आपका होता है दोस्तों, ये फुसरो बोकारो में आयोजित होता है। तो यहाँ पर देखें तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पर ए। तो हाथीमा जो पत्थर मेला है ये फुसरो बोकारो में आयोजित होता है और ये मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर आयोजित होने वाला मेला है। इसके बाद देखिए सूर्यकुंड मेला। तो सूर्यकुंड मेला है दोस्तों हजारीबाग। आप लोग जानते होंगे जो सूर्यकुंड है यहाँ सबसे ज़्यादा गर्म पानी रहती है, जो झारखंड के सबसे गर्म स्थल में बोलना चाहिए गर्म जलकुंड में नाम आता है। ये मेला का भी आयोजन अगर देखें तो मकर संक्रांति के अगले दस दिनों तक आयोजित होती है। इसके बाद होता है दोस्तों हिजला मेला। तो हिजला मेला भी बताया दोस्तों कि दुमका में आयोजित होता है। ये बसंत ऋतु के अवसर पर आयोजित होती है फरवरी मार्च महीने में। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस मेले में झारखंड के श्रद्धालु अंगारों पर नंगे पांव चलकर अपनी आस्था को प्रदर्शित करते हैं? तो ये होता है दोस्तों मंडा मेला। तो मंडा मेला जो लगता है, तो मंडा मेला अगर देखें तो हजारीबाग, रामगढ़, बोकारो तीन जगह पर आयोजित होती हैं और ये बैसाख, जेठ और आषाढ़ माह में आयोजित होती है। यहाँ पर जो लोग होते हैं, श्रद्धालु होते हैं, अंगारों को, अंगारों मतलब समझ सकते हैं जो जलता हुआ आग, आग पर नंगे पाँव चलकर अपनी आस्था को प्रदर्शित करते हैं।
अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस जिले में मंडा मेला का आयोजन नहीं किया जाता है? तो यहाँ पर देखें दोस्तों कि तीन जिले में मंडा मेला का आयोजन होता है, हजारीबाग, बोकारो और रामगढ़, और पलामू में नहीं होता है। तो यहाँ पर इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा एक झारखंड का प्रचलित मेला देवघर में आयोजित किया जाता है? तो इसके परिचित होंगे दोस्तों कि जो श्रावणी मेला है, या हम लोग बोल सकते हैं कि सावन का जो मेला लगता है, श्रावणी मेला या सावन मेला एक ही है। तो यहाँ पर आयोजन होता है देवघर में। अगर इस मेले की बात करें दोस्तों तो सावन के महीने पर आयोजित होता है और यहाँ पर शिव की जो मनोकामना ज्योतिर्लिंग है, तो यहाँ पर जल लोग चढ़ा करके अपनी आस्था व्यक्त करते हैं और शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से यह एक ज्योतिर्लिंग है। अगर ये देखें दोस्तों तो विश्व का सबसे बड़ा वार्षिक मानव मेला है श्रावणी मेला। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस मेले का आयोजन मकर संक्रांति के अवसर पर किया जाता है? तो मकर संक्रांति के अवसर पर किया जाने वाला अगर यहाँ पर मेला देखें दोस्तों तो हाथीमा पत्थर मेला। तो हाथीमा पत्थर मेला जो है दोस्तों ये मकर संक्रांति के अवसर पर आयोजित होता है और यह बोकारो जिला के फुसरो नामक जगह पर आयोजित होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि किस मेले के दौरान झारखंड में विश्व के मनोकामना ज्योतिर्लिंगों पर जलार्पण किया जाता है? तो यहाँ पर देखिए तो शिव के ज्योतिर्लिंगों पर माल्यार्पण जो किया जाता है, मनोकामना के ज्योतिर्लिंगों पर जलार्पण जो किया जाता है दोस्तों, ये कौन सा मेला है? तो श्रावणी मेला है जो सावन में आयोजित होता है देवघर में। अगला प्रश्न है कि गांधी मेले का आयोजन झारखंड के किस जिले में किया जाता है? तो झारखंड में अगर देखें दोस्तों गांधी मेले का आयोजन जो होता है वो सिमडेगा जिले में होता है। तो इसका आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस जिले का आयोजन, सॉरी किस मेले का आयोजन चतरा जिला में किया जाता है? यहाँ पर चतरा जिले में आयोजित होने वाला मेला है दोस्तों जतराही मेला। लेकिन और मेला आयोजित होते हैं चतरा में, लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शन में दे रहा है यहाँ पर जतराही मेला ही होगा। बाकी जो ये मेला के जो नाम दिया हुआ है ये चतरा जिला में आयोजित नहीं होते हैं। एक चतरा जिला में और मेला है दोस्तों जो प्रतापपुर चतरा में लगता है, वो मेला का नाम है कुंदा मेला। इसको भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। ये फागुन माह में शिवरात्रि के समय आयोजित होता है। इस मेले का आयोजन पशु मेला के रूप में किया जाता है। ये कौन सा मेला बताया दोस्तों? तो कुंदा मेला। तो यहाँ पर जतराही मेला और एक कुंदा मेला चतरा जिले में दो प्रमुख मेले हैं, इसको नाम याद रखिएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।